Hello everyone, good evening dear students. ये class 1 का वीडियो है और ईवीएस का है। तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे houses we live in. ये Chapter11 है, ऑक्सफोर्ड का साइंस है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अच्छे से सुनेंगे बाबू, आपको सारे कुछ समझ में आने वाला है इस वीडियो में। Okay, houses we live in, हमारे चैप्टर का नेम क्या है बाबू? houses और We Live In. मतलब क्या होता है कि houses मतलब तो घर होते हैं, पता है ना, houses मतलब घर होते हैं। तो जो घर में हम लोग रहते हैं ना, उस चीज़ के बारे में पढ़ेंगे कि हम अपने घर में रहते हैं तो अपना घर के बारे में बहुत सारे चीज़ नहीं पता होता है कि कौन सा रूम को क्या बोला जाता है। तो आज हम इस वीडियो में उस चीज़ के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोग सुनेंगे अच्छे से। We live in a house with our family. आप अपने फैमिली के साथ रहते हो हाउस में। फैमिली मतलब आपका जो मम्मी पापा हो गए, दादा दादी हो गए, ठीक है, और भी कोई लोग रहते होंगे, तो वो आपका फैमिली है। House keep us safe from heat, cold, wind, rain, thieves, wild animals. देखो हाउस जो होते हैं ना, जो घर होते हैं जिसमें आप रहते हो, वो हमको सेफ रखता है। सेफ मतलब कि बचा कर रखता है। किस चीज़ से? हीट से। जैसे गर्मी आती है ना तो गर्मी से बचा कर रहता है, ठंडा आता है तो ठंडा से भी बचा कर रहता है। विंड मतलब हवा चलता है तो हवा से भी ज़्यादा आंधी तूफान चलता है तो उससे भी बचते हैं हम लोग। रैन बरसात होती है तो उससे भी हम लोग बचते हैं, ठीक है। और थीव्स, थीव्स मतलब क्या होता है? चोर, चोर वगैरह चोरी करने आता है ना, तो उससे भी हम लोग बचे हुए रहते हैं। हमारे घर में सेफ रहता है सारा कुछ घर के कारण। और वाइल्ड एनिमल्स क्या होता है? जंगली जानवर को वाइल्ड एनिमल्स बोलते हैं। तो हम लोग जानवर वगैरह से भी बचे हुए रहते हैं। अब यहाँ पे देखिए टाइप्स ऑफ houses, इसका कहने का मतलब क्या है, हाउस के कितने, हाउस कितने तरह के होते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग तरह का हाउस होते हैं। आप जो घर में रह रहे हो वो मे बी अलग होगा, दूसरा कोई रह रहा है, आपका फ्रेंड जो घर में रह रहा है उसका अलग है। आपके घर के अगल-बगल में सब एक जैसा हाउस नहीं ना होता है। कोई कच्चा हाउस होता है, कोई पक्का हाउस होता है, किसी का घर, अ, सीमेंट से बना हुआ होता है, किसी का खपड़ा से बना हुआ रहता है, लकड़ी वगैरह से, मड से बना हुआ रहता है, ठीक ना। तो बहुत सारे houses होते हैं। कोई हाउस बड़ा होता है, कोई हाउस छोटा होता है, ये सब तो हमको पता है। Houses are made up of straw. Houses किससे बने होते हैं? स्ट्रो से, मड से, स्टोन से। स्ट्रो मतलब कि वही ये स्टिक वगैरह जो होते हैं ना, लकड़ी वगैरह होते हैं, ठीक है, उस चीज़ से। मड मतलब आपका सिल्ट जो होता है, कहने का मतलब कि जो मिट्टी होता है ना, मिट्टी से, अब स्टोन्स मतलब पत्थर वगैरह से बने हुए होते हैं। ऐसे हाउस, ऐसे हाउस को हम लोग क्या बुलाते हैं? कच्चा हाउस बोलते हैं, ठीक है। ऐसे हाउस को हम लोग क्या बुलाते हैं? कच्चा हाउस। जो हाउस स्ट्रो से, मड से और स्टोन से। अब स्ट्रो मतलब क्या होता है कि लकड़ी वगैरह से बना हुआ रहता है। मड मतलब कि मिट्टी से बना हुआ रहता है, स्टोन्स मतलब पत्थर वगैरह से बने हुए रहते हैं मिक्स करके, तो वही चीज़ को हम लोग कच्चा हाउस बोलते हैं। जैसे कि हट एक झोपड़ी होता है, ठीक है, वो ये कच्चा हाउस का एग्जाम्पल है, मतलब कि उसका एक एग्जाम्पल है दिखाने के लिए कि आपका ये हाउस जो दिख रहा है ये हमारा कच्चा हाउस, ऐसा हाउस को हम लोग कच्चा हाउस बोलेंगे। ये सब हाउस मजबूत नहीं होता है, ठीक है। Some houses are made up of bricks, कुछ कुछ हाउस ऐसे होते हैं जो कि ब्रिक्स, ब्रिक्स मतलब ईंटा होता है ना, उस चीज़ से सीमेंट, आपको पता है कि सीमेंट जो आ, सीमेंट आता है ख़रीद कर लाते हैं और उससे घर बनता है, ठीक है। अब स्टील वगैरह, आयरन वगैरह जो होते हैं, रोड वगैरह जो होता है ना, रॉड वगैरह जिसको हम लोग बोलते हैं, इस सब चीज़ों से मिलकर बना हुआ होता है, उसको हम लोग पक्का हाउस बोलते हैं, ठीक है, उसको हम लोग पक्का houses बोलते हैं। अब पक्का houses का एग्जाम्पल यहाँ पे देख लो, ये जो दिख रहा है ना, ये आपका ये पक्का हाउस है, ठीक है। ऐसा ऐसा हाउस को हम लोग पक्का हाउस बोलते हैं जो कि बहुत मजबूत होते हैं इसके कंपैरिजन में, ठीक है। ये वाला हाउस में क्या होता है कि अगर आंधी तूफान ज़्यादा ज़ोर से चलता है तो ये टूट भी सकता है, लेकिन ये नहीं टूटेगा क्योंकि ये सब सीमेंट और आयरन स्टील वगैरह से बने हुए होते हैं, ब्रिक से बने हुए होते हैं। इसका एग्जाम्पल है पक्का हाउस का एग्जाम्पल बंगलो और अपार्टमेंट, ठीक है। और कच्चा हाउस का एग्जाम्पल हट हो गया। Got you that. Rooms in a houses, ठीक है। अब हम लोग घर में जो रहते हैं उसमें रूम्स होते हैं ना, अलग-अलग कमरा होता है। हम लोग, आप, आप लोग, आप लोग अपने बेडरूम में सोते हो, डाइनिंग रूम में खाते हो, इस तरह से। तो देखो बहुत सारे ऐसे हाउस, ज़्यादातर हाउस में अलग-अलग रूम्स होते हैं, अलग-अलग यूजेस के लिए होते हैं ना। जैसे किचन, किचन जिसमें हम लोग खाना, जहाँ पे खाना बनता है, आपकी मम्मी खाना वहाँ पे बनाती है। सम houses, कुछ कुछ houses ऐसे होते हैं may not have a separate room, उनका सेपरेट रूम्स नहीं होता है। सेपरेट रूम्स कहने का मतलब कि जैसे कि बहुत सारे ऐसे घर होते हैं जिनके पास, जैसे कि ये घर हो गया, हट हो गया, इसमें सेपरेट रूम नहीं होता है, एक ही रूम होता है, उसी में सारा कुछ होता है, खाना भी बन रहा है, उसमें बच्चे पढ़ते भी हैं, उसमें खाना, खाना भी खाते हैं, ठीक है, ऐसे होते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे रूम्स होते हैं, बहुत सारे ऐसे घर होते हैं जैसे कि ये सब घर में अलग-अलग रूम होता है अलग-अलग पर्पज़ के लिए। Okay, some of the rooms that may be found in a houses shown in pictures. अब देखो यहाँ नीचे में पिक्चर्स दिए गए हैं। ये, ये जो houses है, ये वाला जो आपको एक हाउस का रूम्स है ये, ठीक है, एक घर है और घर का ये अलग-अलग रूम का दिखाया गया है यहाँ पे पिक्चर कि रूम कैसे होते हैं, कि क्या कौन सा रूम किस पर्पज़ के लिए होता है। जैसे कि ये वाला जो दिख रहा है ये हमारा, इसको बाथरूम बोला जाता है। बाथरूम में हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पे हम लोग नहाते हैं, ठीक है, नहाते हैं, ठीक ना, और वॉश कपड़ा वगैरह वहाँ पे धोते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, ये किचन रूम है। ये क्या है, किचन रूम है जहाँ पे आपकी मम्मी खाना बनाती है। ओके, नेक्स्ट है जहाँ पे आप लोग सोते हो वो हमारा बेडरूम होता है। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बेडरूम बोलते हैं, जहाँ पे हम लोग सोते हैं, रेस्ट करते हैं, बाहर से आकर थके हुए रहते हैं तो हम लोग रेस्ट करते हैं, तो वो हमारा बेडरूम में ही करते हैं। ये देखिए, ये आपको जो दिख रहा है इसको हम लोग डाइनिंग रूम बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, डाइनिंग रूम बोलते हैं। डाइनिंग रूम में क्या किया जाता है कि जैसे किचन में खाना बना तो उसी तरह से डाइनिंग रूम में खाना हम लोग बैठ कर खाते हैं अपने फैमिली के साथ। ओके, ये आपका लिविंग रूम है। ये जो आपका लिविंग रूम है, लिविंग रूम में क्या होते हैं ना कि हम लोग रिलैक्स होते हैं और अपने गेस्ट से मिलते हैं। गेस्ट कहने का मतलब कि आपके घर में मेहमान वगैरह आते हैं ना तो उसी को गेस्ट बोलते हैं। तो गेस्ट आते हैं तो आप लोग डायरेक्टली क्या बेडरूम में ले जाते हो? नहीं ना, आप पहले उनको बैठाते हो, चाय नाश्ता देते हो, तो उस उस रूम को हम लोग क्या बोलते हैं, लिविंग रूम बोलते हैं, ठीक है। एक यहाँ पे नोट दिया गया है, we should always keep our house clean. हम लोग को हमेशा अपना घर को साफ़ सुथरा रखना चाहिए, ठीक ना। यहाँ पे एक क्वेश्चन है, why is it important to keep our house clean, talk about it in class. आप अपने class में इसको बात करना है कि अपने घर को साफ़ सुथरा क्यों रखना चाहिए। तो बहुत सारे पर्पस हैं, आपने अपने घर के साफ़ सुथरा रखोगे तो आप लोग भी साफ़ सुथरा रहोगे, ठीक है, आप लोग हेल्दी रहोगे। अदरवाइज़ क्या होता है कि हम लोग अनहेल्दी हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, चारों तरफ गंदगी फैला हुआ रहता है, तो ठीक है। और ये देखिए अब हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है एंड आई होप कि आपको समझ में आया होगा। यहाँ पे देखिए ये गिव वन वर्ड आंसर है फॉर द फॉलोइंग, जैसे कि house made up of straw, mud and straw. A house जो मड और स्ट्रो से बना हुआ रहता है उसको क्या बोलते हैं, तो कच्चा हाउस उसको बोला जाता है, ठीक है, कच्चा हाउस बोलते हैं उसको हम लोग। ओके, नेक्स्ट हमारा क्या है, जो ब्रिक्स और सीमेंट से बना हुआ है तो उसको पक्का हाउस बोलते हैं सिंपली। जहाँ पे हम लोग वॉश और बात करें, जहाँ पे हम लोग कपड़ा धोते हैं और नहाते हैं तो उसको बाथरूम बोला जाता है। नेक्स्ट फोर नंबर में देखिए, जहाँ पे हम लोग खाना बनाते हैं उसको किचन रूम बोला जाता है। ओके, जहाँ पे हम लोग सोते हैं उसको हम लोग बेडरूम बोलते हैं। आंसर द फ्लोइंग क्वेश्चन, बस हम आपको समझा दे रहे हैं। Why do you need a house, हम लोग को हाउस की ज़रूरत क्यों होती है, तो अपने आप को सेफ रखने के लिए किस चीज़ से, फर्स्ट में आपका आंसर दिया हुआ है हीट, कोल्ड, विंड, थीप्स, ये सबसे सेफ रखने के लिए। व्हाट इज़ अ कच्चा हाउस, कच्चा हाउस क्या है, तो कच्चा हाउस का पीछे में आंसर दिया हुआ है जो किस चीज़ से बना हुआ होता है कच्चा हाउस, आपका मड से, स्ट्रो से और स्टोन से बना हुआ होता है। उसका एक एग्जाम्पल दे दीजिएगा, हट आपका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है व्हाट इज़ पक्का हाउस, पक्का हाउस किस चीज़ से बना हुआ, तो वो लिख देना है आपको। यहाँ पे सीमेंट से बना हुआ होता है, स्टील से बने हुए होते हैं, ब्रिक्स से बने हुए होते हैं। उसका एग्जाम्पल अपार्टमेंट हो गया, बंगलो हो गया। Name the different room that can be found in a house. आपको अलग अलग रूम का बताना है, जो कि अलग अलग रूम का नाम बताना है जो आपके घर में पाए जाते हैं। तो किचन रूम हो गया, डाइनिंग रूम हो गया, हॉल, डाइनिंग हॉल हो गया आपका, ओके, बाथरूम हो गया, ठीक है, लिविंग रूम हो गया, ये सब आपका एग्जाम्पल है उसका।
यहाँ पे ये दिया है पिक्चर में कि किस तरह का पिक्चर ये दिखाया गया है, तो आप इसको कर लेंगे, ठीक है। तो I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा सारा कुछ। एंड अगर और भी वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको और भी वीडियोस मिले। नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिएगा, तो नोटिफिकेशन को भी बेल आइकन जो दिखा हुआ उसको भी प्रेस कर देंगे, तो उससे क्या होगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो जब हम अपलोड करेंगे तो डायरेक्टली आपका नोटिफिकेशन में आ जाएगा और डायरेक्टली आप चेक कर सकते हो। Okay dear, bye, take care.